जय माता दी दोस्तों, आज है नवरात्रि का सातवां दिन और आज की थाली है चाट स्पेशल। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इमली की चटनी बनाने से। सबसे पहले कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा ऑयल, उसमें डाली है जीरा और अदरक। यहाँ पे ग्रेटेड अदरक, जब तक अदरक भुन रही है हमने इमली को पहले से ही भिगो कर रख लिया था। अब इमली का पल्प निकाल कर उसको भी इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी चीनी। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग ही डाल सकते हैं, जितना आपको मीठा खाना पसंद हो। अब इसको अच्छे से मिक्स मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको पाँच से सात आठ मिनट के लिए बॉईल होने के लिए रख देंगे। जब तक ये हमारी बॉईल हो रही तब तक हम टिक्की बनाने की प्रिपरेशन कर लेते हैं। यहाँ पर हम आठ से दस मीडियम साइज़ के आलू को कद्दूकस कर लेंगे। अगर आप इसको मैश करना चाहते हैं तो आप मैश भी कर सकते हैं, बट इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रह जाएं, इसीलिए हम इसको कद्दूकस करते हैं। आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। तब तक हमारी चटनी भी बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए हमारी चटनी लगभग बॉईल होके इसका कलर भी चेंज हो गया है और थोड़ी सी कंसिस्टेंसी भी थिक हो गई है। इसको हम ज़्यादा ही नहीं बॉईल करेंगे, अब इसकी फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि इमली की चटनी जितनी ज़्यादा ठंडी होती जाएगी उतनी ही इसकी कंसिस्टेंसी भी बढ़ती जाएगी। चलिए अब टिक्की बनाने की शुरुआत करते हैं। टिक्की बनाने के लिए आलू में हम चॉप किया हुआ हरा धनिया, पिंच ऑफ सॉल्ट और चॉप किया हुआ हरी मिर्च डाल देंगे। अब हम डालेंगे इसमें चॉप थोड़ा सा जीरा। अब इसको हम साबूदाना, हमने साबूदाना को पीस लिया है और चार चम्मच साबूदाना का पाउडर यूज़ किया है। अब इसी की मदद से हम इसका डो बना लेंगे। आप चाहें तो साबूदाना की जगह अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा डो बनकर लगभग रेडी हो गया है। अब हम इसकी टिक्की की शेप में बना लेंगे। सबसे पहले हम इसकी लोइयाँ बनाएंगे और उसको हल्का सा हल्के हाथों से प्रेस करके इसके टिक्की का शेप बना लेंगे और इसको फिर डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारी टिक्की का शेप। इसी तरीके से बाकी के बचे हुए डो की भी टिक्कियाँ बना लेंगे।
अब इसको हम डीप फ्राई करेंगे। लाइट ब्राउन होने तक इसको क्रिस्पी मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। एक साइड से हमारी टिक्कियाँ सारी फ्राई हो गई हैं, इसको अच्छे से पलट देंगे। ये देखिए हल्का सा इसमें ब्राउनिश कलर आने लगा है। अब इसको सारी टिक्कियों को अच्छे से पलट देंगे ताकि दोनों साइड से अच्छे से सिक जाए। एक साइड से बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर में हमारी क्रिस्पी सी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। आप चाहें तो इसको एक पैन में हल्का सा ऑयल डाल के भी सेक सकते हैं, या तो आप इसको डीप फ्राई कर लें। अब हमारी टिक्कियाँ लगभग पूरी ब्राउन होकर क्रिस्पी बनकर तैयार हो गई हैं। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी टिक्कियाँ ब्राउन, बिल्कुल क्रिस्पी सी ब्राउन बनकर तैयार हो गई हैं। अब हम प्रॉपर टिक्के, टिक्की बना लेंगे, जिसमें हम डालेंगे दही, मीठी चटनी जो हमने इमली की बनाई हुई है, साथ में डालेंगे हरी चटनी धनिया की बनाई है और सम ग्रेटेड।